सो गाइस, आजकल जिसको देखो इंडिया में या तो यूट्यूबर बनना है, मोटो व्लॉगर बनना है, influencer बनना है, भाई पैसा कमाना है सबको, ठीक है। सब लोग इसी फील्ड में घुसना चाहते हैं, सबको यही करना है, बहुत मजा आ रहा है। अब जब ये फील्ड ग्रो हो रही है कंटेंट क्रिएशन की, तो यहाँ पर लोगों की नजर है, ब्रांड्स की नजर है। अब ब्रांड्स की नजर जहां जाती है वहां पर पैसा आता है, ठीक है। अब पैसे के चक्कर में बहुत सारे लोग कुछ भी कुछ भी कर रहे हैं, बहुत सारी कुछ भी फालतू की हरकतें कर रहे हैं, लेकिन उसके ऊपर कुछ रेगुलेशन होना चाहिए। ऐसे कोई भी चीज प्रमोट नहीं की जा सकती है। जैसे एडवर्टाइजिंग के लिए, टीवी के लिए बहुत सारे रेगुलेशंस होते हैं, रूल्स होते हैं, वैसा इस कंटेंट क्रिएशन में कुछ भी नहीं था कुछ टाइम पहले तक। लेकिन ASCI करके एक गवर्नमेंट बॉडी है, उसका फुल फॉर्म है the advertising standard council of India करके। तो ये लोग बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस लेके आए हैं कि किस तरह से कंटेंट क्रिएटर्स अगर कुछ भी ऐड करते हैं, कुछ भी प्रमोट करते हैं, तो उसके लिए क्या क्या गाइडलाइंस फॉलो करनी चाहिए। तो वो सारी चीजें यहाँ पर है। एंड उनकी एक रिपोर्ट आई है, उसके अंदर बहुत सारे 250 से ज्यादा इन्फ्लुएंसर्स, बहुत सारे सेलिब्रिटीज जो आपके फेवरेट इन्फ्लुएंसर्स है, बहुत सारे टेक क्रिएटर्स भी हैं उसके अंदर, उन लोगों ने क्या क्या रूल्स का वायलेशन किया है उसके ऊपर आया है। इवन कौन कौन सी वीडियो, कौन कौन से ब्रांड के साथ में वो लोगों ने रूल्स का वायलेशन किया है, वो सारी चीजें आई हैं। अब उसी के बारे में थोड़ा डिस्कस करने वाले हैं। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is how your favourite influencers are fooling you. So let's begin. बहुत टाइम से ना मैं ऐसा एक वीडियो बनाने को सोच रहा था, क्योंकि क्या होता है, मैं जैसे कोई भी वीडियो डालता हूँ तो अगर प्रोडक्ट अच्छा है, प्रोडक्ट अच्छा बोल दो तो लोग कहते हैं यार ये पक्का कंपनी ने पैसा दिया होगा, इसकी वजह से ये प्रोडक्ट को अच्छा बोल रहा है। लेकिन समझो अगर प्रोडक्ट खराब है, इवन तो मैं खुद परचेज करके प्रोडक्ट की वीडियो बना रहा हूँ, कंपनी से कोई भी एफिलिएशन भी नहीं है, अगर मैं प्रोडक्ट को खराब बोल देता हूँ तो लोग क्या कहते हैं कि भाई कोई सामने वाली जो कंपनी है उसकी कॉम्पिटिशन उस ब्रांड की, उसने पैसा दिया इसको खराब बोलने के लिए। तो हर जगह से हमारे ऊपर ही इल्जाम लगते हैं, ठीक है, जो एक कंटेंट क्रिएटर होता है। बट अभी एक रिपोर्ट आई है ASCI की, उसके अंदर 250 से ज्यादा कंटेंट क्रिएटर्स हैं, बेसिकली इन्फ्लुएंसर्स हैं, जिन्होंने बहुत सारी गाइडलाइंस का वायलेशन किया है। और गाइज एक चैनल है ओपन लेटर करके, जिन्होंने बहुत अच्छे से ये ASCI की रिपोर्ट को एक्सप्लेन किया है। वो जो वीडियो है वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक उनका। और दूसरी चीज, ये जो रिपोर्ट है इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो खुद से, और बहुत जरूरी है। मेन गाइडलाइन यही है कि भाई सबसे इंपॉर्टेंट एंड सबसे जरूरी यही है कि भाई अगर आप कोई ऐड कर रहे हो तो उसको ऑडियंस को बता के करो कि भाई ये एक ऐड है। फॉर एग्जाम्पल समझो मेरे को एक कंपनी है, वो पे कर रही है कि भाई ऐसा ये रिमोट है और आपको अपनी नॉर्मल वीडियो बनाते रहो, उसके बीच में ये रिमोट के बारे में बता दो, ठीक है। तो अगर मैं रिमोट के बारे में बता रहा हूँ एंड बोल रहा हूँ भाई बहुत अच्छा रिमोट है, मस्त है, आप लोग डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और इसके लिए मेरे को पैसे मिले हैं, तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं आप लोग को बताऊं कि भाई इस चीज के लिए मुझे पैसे मिले हैं, this is a paid promotion, paid integration, ठीक है। और अगर मैं ये चीज नहीं करता हूं तो ये इलीगल हो जाता है। एंड इलीगल क्या है, अनएथिकल भी है यार, वो मतलब नॉर्मल इंसान को समझ में आना चाहिए। बहुत कम क्रिएटर्स को देखा है मैंने जो ये चीज करते हैं। बाकी ये चीज इतनी ज्यादा स्कैरी क्यों है? क्योंकि देखो अगर अच्छा प्रोडक्ट है उसको मैं प्रमोट कर रहा हूं एंड उसके बारे में डिस्क्लोज नहीं कर रहा हूं तो एक बार को ठीक है, मतलब चलो कोई नहीं कर रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है इतना, क्योंकि प्रोडक्ट अच्छा है। लेकिन अगर प्रोडक्ट खराब हो रहा है उसकी मैं फिर भी तारीफ कर रहा हूँ जबरदस्ती और डिस्क्लोज भी नहीं कर रहा हूँ, then ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक चीज है, ठीक है। सबसे बड़ी और सबसे स्कैरी चीज ये है। एंड आज के टाइम पे तो मतलब इतनी कचरी चीजें प्रमोट की जा रही है ना मार्केट में कि मतलब आप देखोगे तो आप बोलोगे यार क्या प्रमोट कर, कुछ भी प्रमोट कर रहे पब्लिक। क्योंकि इस फील्ड में मैं 2015 से हूं तो मुझे पता है भाई कौन से प्रोडक्ट की किधर कैंपेन चल रही है। यहाँ पर एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं कि भाई एडवर्टाइजमेंट इंपॉर्टेंट क्यों है, नेसेसरी क्यों है एक क्रिएटर के लिए। क्योंकि भाई देखो, अब समझो मैं यहाँ पर यूट्यूब पे वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे ये यूट्यूब पे मैं जब वीडियो डालूंगा तो यूट्यूब मेरे को इसका पैसा देगा, ठीक है, तो उससे मेरा घर चल रहा है। दूसरी चीज, अब यूट्यूब जो पैसा देता है वो कंपेरेटिवली बहुत कम होता है, तो मेरे को थोड़ा सा ब्रांड्स के ऊपर रिलाई करना ही पड़ेगा, अदरवाइज हम सर्वाइव नहीं कर सकते। और जो दूसरे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं जो मोस्टली Instagram पर वीडियो बनाते हैं, वहां पर तो पैसा भी नहीं मिलता है, तो वो क्रिएटर्स आप उनको तो डेफिनेटली ब्रांड्स के ऊपर रिलाई करना पड़ेगा खाली सर्वाइव करने। तो बेसिक फंडा यह है कि ऐड करना या फिर प्रोडक्ट इंटीग्रेशन करना, किसी प्रोडक्ट को प्रमोट करना बिल्कुल गलत नहीं है मेरी नजर में। बट एज अ व्यूअर आप लोगों को यह जानना बहुत जरूरी है कि ये चीज ऐड है या उसका नॉर्मल रिकमेंडेशन है। अगर मैं समझो कोई प्रोडक्ट यूज कर रहा हूं, मैंने परचेज किया, फॉर एग्जाम्पल अभी समझो ये माउस है, मेरा फेवरेट माउस है, मैं इसको यूज कर रहा हूं, अब मैं इसको बोल रहा हूं ये मेरा फेवरेट माउस है, ये मेरे वर्ड्स हैं, ठीक है। लेकिन अगर समझो जो कंपनी का माउस है ये, वो कंपनी ने मेरे को पैसा दिया और मैं ये बात बोल दूं कि ये मेरा फेवरेट माउस है, मैं इसको यूज कर रहा हूं, तो भी आप लोग को ये मतलब डिफरेंस नहीं समझ में आएगा कि भाई ये Paid है या फिर मैं अपने मन से खुद की रिकमेंडेशन दे रहा हूं, ठीक है। तो ये डिफरेंस होना चाहिए एंड लोगों को ये पता होना चाहिए कि भाई ये Paid है या फिर ये खुद की रिकमेंडेशन दे रहा है, ठीक है। तो उसके लिए यूट्यूब पर एक ऑप्शन ही आता है इंक्लूड Paid प्रमोशन वाला, उसको ऑन करना बहुत जरूरी है। तो वो अगर आप ऑन कर देते हो तो उसके बाद वहां पर कोई भी वीडियो स्टार्ट होती है तो वहां पर लिखा आता है इंक्लूड Paid प्रमोशन, तो आपको मालूम पड़ जाता है, व्यूअर को पता चल जाता है कि भाई इसके अंदर कुछ ना कुछ Paid प्रमोशन है। तो उसके बीच में थोड़ा बहुत इंटीग्रेशन वगैरह यूट्यूबर्स ऐड कर देते हैं, तो that is very important and वो चीज व्यूअर्स के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अब देखो मैं ऊपर ऊपर से आपको ये बता दूं कि ये जो बिजनेस है, कंटेंट क्रिएटर्स का जो बिजनेस है, बेसिकली it's a business. अब ये बिजनेस काम कैसे करता है मैं आपको एकदम आसानी से बताता हूं। देखो सबसे पहले बहुत सारे लोग कंटेंट क्रिएट करते हैं ताकि वो ऑडियंस से कनेक्ट कर सके, that is very important. Audience से कनेक्ट करके ही प्रोडक्ट बेचा जाता है। अब इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन अच्छा प्रोडक्ट बेचना इंपॉर्टेंट है एंड उनको पता रहना चाहिए कि प्रोडक्ट ये सामने वाला बेच रहा है, इसके पीछे इसको भी पैसा मिल रहा है। That is, ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एक तरीका है कि अच्छा कंटेंट बना के कनेक्ट करो, दूसरा तरीका है कि भाई एस्पिरेशन दिखा के लोगों को कनेक्ट करो। और एस्पिरेशन दिखाओगे कि भाई मैं तो राजा वाली जिंदगी जी रहा हूँ, शो ऑफ बेसिकली। मैंने देखा है बहुत सारे लोग ये इंडस्ट्री में इतना भयंकर शो ऑफ करते हैं, लिटरली उनके पास कुछ नहीं होता है इन रियलिटी। तो अब ये चीज में क्या होता है ना कि लोगों को लगता है भाई हाँ बहुत पैसा कमा रहा है, बहुत पैसा कमा रहा है, कुछ तो कर रहा होगा। ये सब शो ऑफ करने के बाद में बोलेंगे कि अगर आपको ऐसा करना है तो आप हमारा कोर्स खरीद सकते हो। मतलब बेसिकली कुछ ना कुछ बेवकूफ बना के किया जाता है ये इंडस्ट्री में। तो एक फेक वर्ल्ड क्रिएट करते हैं आप, उनका जो भी एंड गोल होता है प्रोडक्ट सेल करना या फिर कोर्स सेल करना या खुद के सब्सक्राइबर्स व्यूअर्स को बढ़ाना, उसके पीछे बेसिकली यही मोटिव होता है। अब ये जैसे आपने एक बार ऑडियंस से कनेक्ट बना लिया, ठीक है, किसी भी तरीके से फेक वर्ल्ड क्रिएट करके अपना या फिर फेक चीजें दिखा के और उसके बाद आप अच्छा जेन्युइन कंटेंट बना के किसी ना किसी तरीके से आप एक बार अपने ऑडियंस जमा कर ली, उसके बाद मार्केटिंग कैंपेन्स होती है, उसमें बहुत सारी अलग अलग एजेंसीज होती हैं, वो ब्रांड से डायरेक्टली मार्केटिंग के लिए बोलते हैं कि भाई हम आपका प्रोडक्ट है, आपका जो सर्विस है हम मार्केट करेंगे, हम इतने सारे इन्फ्लुएंसर्स को जानते हैं, इतने सारे इन्फ्लुएंसर्स हमारे पास है, ठीक है। तो वो एजेंसीज एक साथ में बहुत सारा पैसा उठाती हैं ब्रांड से और छोटा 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 अमाउंट करके सब क्रिएटर्स में बांट देती हैं, ठीक है। ये ऐसे कुछ इस तरह से कैंपेन चलता है। अब इसके अंदर ये डिपेंड करता है कि सामने वाले की जो influencer है उसकी फेस वैल्यू क्या है। अब बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को बहुत सारे लोग जानते हैं, ठीक है, उनके फॉलोअर्स अच्छे हैं, उनको लोग जानते हैं, तो जितना ज्यादा अच्छा फेस वैल्यू रहेगा उतना ज्यादा उस influencer को पैसा मिलता है और वो एजेंसी देती है। लेकिन यहाँ पर एजेंसी भी भाई बहुत खतरनाक लेवल पे काम करती है, मतलब ये लोग लिटरली जो क्रिएटर्स हैं उनकी वाट लगा देते हैं इन अ वे। क्योंकि क्या होता है, ब्रांड को बोलेंगे कि भाई ये क्रिएटर है और बोलेंगे ये क्रिएटर 1 लाख रुपए एक वीडियो का चार्ज कर रहा है, और उस क्रिएटर को देंगे 20,000 रुपया, 80,000 रुपया खुद रख लेंगे, इतना ज्यादा। बट जो रियलिटी में रेट है, एजेंसी सिर्फ 20% रखना चाहिए max to max and 80% creator के पास जाना चाहिए। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है आज की डेट में, बहुत सारी एजेंसीज बहुत बेवकूफ बना रही हैं, तो ये एक पॉइंट अलग ही हो गया। तो ये तरीके से भाई influencer मार्केटिंग काम करती है। इसके वजह से मोस्टली तो मैं अपने आप को influencer बोलता भी नहीं हूँ भाई, मैं अपने आप को मोस्टली टेक रिव्यूअर बोलता हूँ भाई, मैं रिव्यूअर हूँ, influencer मत बोलो मेरे को। अगर टेक फील्ड की बात करें तो भाई यहाँ पर ऑलमोस्ट 80% टेक क्रिएटर्स बिंदास धड़ल्ले से झूठ बोलते हैं। <laughs> अब सोचोगे क्या बोल रहा हूँ भाई, हाँ लिटरली बता रहा हूँ, धड़ल्ले से झूठ बोलते हैं कि भाई ये वीडियो Paid नहीं है या फिर ये वीडियो में प्रोडक्ट हमने खुद परचेज किया, बहुत सारी चीजें हैं भाई। या फिर अगर ऐसा झूठ नहीं बोलते, बहुत सारे लोग अच्छे भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि भाई सब बुरे हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग बहुत सही से और ईमानदारी से काम करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं अगर उनका रिलेशन ब्रांड के साथ में अच्छा है तो they will speak softly to their product, ठीक है। जैसे समझो एक कोई फोन है, समझो ये कोई फोन है, अब मैं नाम ले लेना चाहूंगा, फोन अगर मेरे को ब्रांड ने भेजा है एंड मैं दूसरे क्रिएटर्स की बात कर रहा हूं, अगर समझो उनको वो प्रोडक्ट ब्रांड ने भेजा है और भले ही पैसा नहीं दिया है, मतलब पैसे का कोई एक्सचेंज नहीं है, लेकिन ब्रांड के साथ में रिलेशन अच्छा है, तो उस रिलेशनशिप को मेंटेन करने के लिए भी वो बोलते हैं ना कि भाई मेरे दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर आ गया इस पर्टिकुलर ब्रांड के लिए, मैं उसके बारे में ज्यादा गलत नहीं बोलूंगा, भले प्रोडक्ट खराब है <laughs> वाट नहीं लगाना कह सकते, संभाल संभाल के उसके बारे में जो भी उसकी गलत चीज है, जो भी उसके कॉन्स है वो बताऊंगा। तो ये चीज हो जाती है, मतलब एक सॉफ्ट कॉर्नर आ जाता है, बेसिक फंडा ही है। अब यहाँ पर ना, मतलब मेरे बारे में बताता हूँ आपको, शायद ये चीज नहीं मालूम होगी, लेकिन ऑलमोस्ट 90% ब्रांड्स ने मुझे ब्लैकलिस्ट कर रखा है। मोस्टली तो ऐसा ही होता है कि भाई वो लोगों को मेरी टोन पसंद नहीं आती, कि I am too blunt and बहुत ज्यादा साफ साफ चीजें बता देता हूँ। और बहुत सारे जो अदर यूट्यूबर्स हैं या फिर टेक क्रिएटर्स हैं, वो लोग थोड़ा चीजों को शुगर कोट करके, थोड़ा सा मेलो डाउन करके प्रॉब्लम्स को बताया जाता है, तो वो चीज मुझसे होती नहीं है, ठीक है। मुझे वो लोग ना तो इन्वाइट करते कोई भी इवेंट के लिए, ना मुझे कोई प्रोडक्ट्स बेचते हैं। I personally do not mind, ठीक है, लेकिन बुरा तो लगता है क्योंकि भाई देखो मेहनत करके इतने आगे आए हैं और उसके बाद अगर कोई रिकग्निशन नहीं मिल रहा है तो बुरा तो लगेगा फॉर श्योर। लेकिन अब इसमें क्या होता है, बहुत सारे लोग का भी ये भी मैंने देखा है कि भाई अगर ब्रांड नहीं भेज रहा है तो फ्रस्ट्रेशन में उस प्रोडक्ट के बारे में गलत बताते हैं। लेकिन अपने चैनल पर आपने देखा होगा इवन ब्रांड अगर प्रोडक्ट भेजे या ना भेजे, कैंपेन हो या ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हमने भी प्रोडक्ट खरीदा है तो अगर प्रोडक्ट अच्छा है, चाहे ब्रांड को कुछ भी हो, प्रोडक्ट अच्छा हो ना तो हम अच्छा ही बताते हैं, आपको ये चीज पता ही होगी, चाहे ब्रांड की तरफ से कोई रिकग्निशन मिले या ना मिले। लेकिन बहुत सारे लोग मैंने देखा हूँ सिर्फ अपनी रिलेशनशिप ब्रांड के साथ में बचाने के लिए भाई कुछ भी कर लेते हैं, मतलब कुछ भी करने को रेडी हो जाते हैं, कोई भी प्रोडक्ट हो कैसा भी हो प्रमोट कर देते हैं, उसकी कमियां कभी नहीं बताएंगे। बहुत बहुत सारी चीजें हैं भाई यहाँ पर, ठीक है। बेसिक फंडा ये है कि अगर आपको प्रोडक्ट्स चाहिए और आपको इवेंट्स अटेंड करना है तो आपको ब्रांड्स की एंड इन एजेंसीज की चाटनी पड़ेगी, वो चीज अपने अंदर नहीं है भाई, सीधी बात है। एंड बहुत सारा मैंने देखा है कि अगर क्रिएटर की नीयत अच्छी है प्रोडक्ट वीडियो बनाने की कोई प्रोडक्ट के ऊपर, उसके बावजूद भी एजेंसीज जो होते हैं वो इतना फोर्स करते हैं वो लोगों को कि भाई आपको पैसा नहीं मिलेगा, अगर आपको हमारे साथ काम करना है तो आप इंक्लूड Paid प्रमोशन वाला टैग मत डालो, ये सब दुनिया भर की मगजमारी, मतलब इतना ज्यादा फोर्स किया जाता है क्रिएटर को, क्रिएटर को जबरदस्ती परेशान किया जाता है एजेंसीज के थ्रू। तो एजेंसीज के ऊपर भी थोड़ा सा लगाम लगाना बहुत जरूरी है, ये चीज मैं डेफिनेटली बोलूंगा। इवन तो ये सारी जो मैं बातें कर रहा हूँ इसके बाद बहुत ज्यादा बैकलैश भी आने वाला है मुझे, जो छोटी मोटी एजेंसीज है वो लोग भी हो सकता है मुझे ब्लैकलिस्ट करते हुए, बट जो भी है गाइस, आप लोग को ये सब चीजें जानना बहुत जरूरी है। अब देखो मेरे चैनल की पर्सनल पॉलिसी बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर पहले तो आप लोग डिफरेंस समझ लो अनबॉक्सिंग वीडियो में, रिव्यूज में एंड प्रोडक्ट फीचर वीडियो में, ठीक है। अब जैसे कोई ब्रांड ने मुझे प्रोडक्ट भेजा या फिर मैंने खुद ने कोई प्रोडक्ट खरीदा, अब पहले दिन ही, क्योंकि पहले दिन सबसे ज्यादा हाइप होती है, जिस दिन प्रोडक्ट आया उस दिन बहुत ज्यादा हाइप होती है, तो उस दिन तो वैसे भी अगर ब्रांड प्रोडक्ट भेजता नहीं तो हमको मिलता नहीं है। जब प्रोडक्ट सेल पे आता है तब हम खरीदते हैं, तो उसके बाद वीडियो बनाते हैं। लेकिन जिस दिन प्रोडक्ट आया घर पे हमारे पास उसी दिन अगर वीडियो आते हैं तो व्यूज ज्यादा आते हैं एंड सबको व्यूज चाहिए भाई, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो अब समझो मैंने पहले दिन कोई अनबॉक्सिंग वीडियो बनाई तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस are कि भाई उसके अंदर जो उस प्रोडक्ट की खामियां हैं वो कम हाईलाइट होंगी, because ज्यादा देर हमने यूज नहीं करा है, जितना हमारे एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से हमने थोड़ा बहुत टेस्टिंग करी है एंड फटाफट सारी चीजें बता दी गई हैं। तो यहाँ पर अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज में आपको डिफरेंस समझ में आना चाहिए। अगर आप लोग मेरा कोई अनबॉक्सिंग देख रहे हो उसके बेस पे कोई प्रोडक्ट बाय करना सेंसलेस है इन my personal opinion. अगर आप लोग मेरा कोई रिव्यू देख रहे हो, मैं कभी भी कोई प्रोडक्ट रिव्यू करता हूं तो टाइटल में रिव्यू होता ही है, और अगर आप लोग कोई भी प्रोडक्ट का रिव्यू देख रहे हो, ये चीज याद रखो, मैं वापस बोल रहा हूं, अगर आप मेरा कोई भी प्रोडक्ट का रिव्यू देख रहे हो उसके बाद अगर आप अपना परचेज डिसीजन बना रहे हो ना, तो वो एक बेटर ऑप्शन है आप लोगों के लिए, ठीक है। मेरे चैनल का ये एक रूल है कि भाई मैं प्रोडक्ट रिव्यू जो है वो कभी भी Paid नहीं करता हूं। ऐसा नहीं कि मैं Paid वीडियो ही नहीं बनाता हूं, Paid वीडियो तो मैं भी बनाता हूं भाई, क्यों नहीं बनाऊं, कभी भी Paid रिव्यू नहीं बनाता हूं मैं। मैंने अनबॉक्सिंग करी होगी या फिर उसके फीचर्स बता दूंगा, उसके बारे में चीजें बता दूंगा, ठीक है, लेकिन मैंने रिव्यू नहीं किया कभी भी। रिव्यू और अनबॉक्सिंग में डिफरेंस होता है, तो ये चीज आप लोग समझ के रखो, ठीक है। आज तक के इतने सारे मैंने Paid प्रमोशन किए हैं ना, कभी भी मैंने बिना इंक्लूड Paid प्रमोशन डाले Paid प्रमोशन किया ही नहीं है। 2-3 बार तो मैंने ऐसा ब्रांड को सीधा मना कर दिया है क्योंकि वो लोग बोल रहे थे Paid प्रमोशन का वो टैग मत डालो। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, अगर मेरे चैनल पर किसी वीडियो में इंक्लूड Paid प्रमोशन दिखता है तभी वो Paid प्रमोशन वाली वीडियो है, अगर नहीं है उसके अंदर, चाहे मैं कितना भी प्रोडक्ट की तारीफ कर रहा हूं, तो समझ लो कि वो Paid प्रमोशन नहीं है अगर उसमें इंक्लूड Paid प्रमोशन मैंने नहीं डाला है। तो ये चीज याद रखो, ये इंपॉर्टेंट है भाई। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भाई बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं, ठीक है, दुनिया भर के पचासों ईमेल्स आते हैं मेरे को रोज अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट प्रमोट करने के लिए, ठीक है। उसमें बहुत सारे प्रोडक्ट बहुत कचरा होते हैं एंड मैंने देखा हूं वो कचरे प्रोडक्ट्स भी लोग प्रमोट करते हैं थोड़े पैसे के लिए, ठीक है। वो अपने चैनल पर आपको कभी नहीं मिलेगा। अगर मेरे को प्रमोट भी करना है तो भाई मैं अच्छे प्रोडक्ट प्रमोट करूँ ना कि आप लोग को भी फायदा हो, ये इंपॉर्टेंट है, ये दूसरा डिस्टिंक्शन है। तीसरी चीज, अनएथिकल प्रोडक्ट को भी प्रमोट करते हुए मैंने देखा है। अब सब वही कर रहे हैं, मैं जिसको देखो कोई ड्रीम 12 ये इधर पैसा लगाओ तो इतना पैसा मिलेगा, गेम खेलो विंजो ये जो वो पता नहीं क्या क्या, भाई दुनिया भर के एप्लीकेशंस है, इनको प्रमोट कर रहे हैं, मतलब क्या बोलूं भाई। लेकिन ये जो कंपनीज है इनका इतना अंधा पैसा है ना, मैंने देखा है जब ये नया नया चालू हुआ था तो मुझे प्रमोशन के लिए ऑफर आए थे, आपको मैं बोलूंगा ना मतलब भरोसा ही नहीं होगा भाई, एक एक वीडियो के लिए 2-2 लाख रुपए इन लोग दे रहे थे। आप सोचो कितना ज्यादा पैसा है इनके पास, और वो टाइम पे मेरे 1.5 लाख भी सब्सक्राइबर नहीं थे। इतना पैसा देवे ना कि इंसान का ईमान मतलब तोड़ ही देंगे बहुत ज्यादा हद तक के। मतलब ऐसे ऐप्स जो साफ साफ दिख रहा है कि जुआ है, सट्टेबाजी है, उसको भी प्रमोट किया जा रहा है। इवन बड़े बड़े जो सेलिब्रिटीज है वो लोग प्रमोट कर रहे हैं, तो अभी क्या ही बात करें। ये सारी चीजें भी हमने आज तक के नहीं करी और ना ही फ्यूचर में कभी करेंगे। तो एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूँ कि भाई देखो, बहुत सारे प्रोडक्ट जो है ना वो हमको डायरेक्ट कंपनीज भेज देती हैं, लॉन्च से पहले भेज देती हैं, लेकिन सिर्फ प्रोडक्ट भेजते हैं एंड वो Paid वीडियो नहीं होता, तो उसके अंदर इंक्लूड Paid प्रमोशन वाला ऑप्शन हम नहीं डालते हैं। लेकिन उसके नीचे उसके बावजूद भी हम बता देते हैं वीडियो के अंदर ही कि भाई ये कंपनी ने भेजा है या फिर हमने खुद से परचेज करा है। क्योंकि कंपनी जब भेजती है तो कंपनी की सर्टन एक्सपेक्टेशंस होती है कि भाई प्रोडक्ट्स की बुराई कम करो, थोड़ा सा सॉफ्ट टोन में बात करो, लेकिन वो सब चीज हमसे होता नहीं है भाई। अनबॉक्सिंग में भले थोड़ा बहुत हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई हाँ प्रोडक्ट अच्छा है और टेस्ट करके हम फुल रिव्यू बताएंगे, लेकिन फुल रिव्यू में कभी आपने मेरे सॉफ्ट टोन नहीं सुनी होगी भाई। मैं फुल रिव्यू में कभी सॉफ्ट टोन में बात ही नहीं करता हूँ, मतलब ये नहीं है मैं रूड होकर नहीं बात करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन भाई जो हकीकत है वही बताता हूँ, सीधी बात है। और एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं कि भाई जो भी प्रोडक्ट जहां से भी आता है, चाहे मैं परचेज करता हूं या फिर कंपनी से प्रोडक्ट आ रहा है, तो उसके बारे में मैं आपको क्लियर बता दूंगा। और मैंने अभी तक भी बताते हुए आया है कि भाई प्रोडक्ट कंपनी से आया है या फिर मैंने परचेज करा है, और वो चीज़ आपको हमेशा मिलेगी। इवन चाहे तो मेरे डिस्क्रिप्शन में मिले, लेकिन मैं वहाँ पर एक नोट छोड़ूंगा ही जरूर कि ये प्रोडक्ट मैंने परचेज किया है या कंपनी से आया है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और देखो कुछ लोगों का पर्सनल बायस भी होता है भाई, वो भी एक बहुत मेजर फैक्टर प्ले करता है। पर्सनल बायस एज इन, जैसे मुझे एंड्रॉइड फोन पसंद है, अगर मैं कंपेरिजन करने जाऊंगा एंड्रॉइड वर्सेस आईफोन में, तो एक मेरा पर्सनल बायस होगा कि भाई मेरे को तो एंड्रॉइड पसंद है, मैं बचपन से एंड्रॉइड यूज करता रहा हूँ। लेकिन जिसको आईफोन पसंद है, भले उसके अंदर 10 कमियां हो, ठीक है, लेकिन वो आईफोन की ही तारीफ करेगा। तो ये बात होती है, वो पर्सनल बायस होता है, तो लेकिन ये इतना बड़ा मेजर पॉइंट नहीं है। और दूसरी चीज, आप लोग भी तो कितने हिपोक्रिटिकल हो यार, मतलब अब ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, तो दुनिया भर के लोग आएंगे नीचे कुछ लोग बोलेंगे कि भाई ये तो बहुत बेकार आदमी है, कुछ भी बात कर रहा है, सिर्फ मतलब अपने मतलब के लिए वीडियो बना रहा है और दुनिया भर की चीजें बोलेंगे, ठीक है। और लेकिन कुछ लोग आएंगे बोलेंगे अरे यार अब बहुत सही आपने वीडियो बनाया, we support you and all, ये सब बोलेंगे, ठीक है। सबका अलग अलग ओपिनियन है। लेकिन अभी क्या होता है, समझो एक प्रोडक्ट है, एक कोई भी फोन है, उसके बारे में मैंने उसका रिव्यू किया, वो खराब प्रोडक्ट है, एकदम कचरा है, ठीक है। मैंने बोल दिया भाई बेकार प्रोडक्ट है, I do not recommend this product, ठीक है। तो नीचे आ जाएंगे बोलेंगे 100% सामने वाली जो कंपनी है इसकी कॉम्पिटिशन वाली, इसने इसको पैसा दिया है ये वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, अगर प्रोडक्ट अच्छा है, मैंने अच्छा बोल भी दिया, तो बोलेंगे जो कंपनी का प्रोडक्ट है वो कंपनी ने इसको पैसा दिया है इसकी तारीफ करने के लिए। तो यहाँ पर खुल के तारीफ भी नहीं कर सकता और खुल के बुराई भी नहीं कर सकता यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर मैं वापस बता रहा हूँ, अगर रिव्यू है, रिव्यू कभी भी Paid नहीं रहेगा अपने चैनल का और ना आज तक के रहा है, तो ये चीज आप लोग समझ लो। और दूसरी चीज मैंने देखा है, बहुत सारे टेक क्रिएटर्स को ही मैंने देखा है कि भाई रिव्यू कर देंगे डायरेक्ट पहले दिन ही, फोन आते ही पहले दिन रिव्यू बना डालेंगे। कैसे भाई तुम पहले दिन कैसे रिव्यू बना सकते हो और बिना यूज करे, उनका पर्सनल फोन कुछ और है, सिम कार्ड भी नहीं डालते, ऐसे रिव्यू बना डालते। ऐसा कौन रिव्यू बनाता है भाई, किस हिसाब से रिव्यू कर रहे हो आप, उसको समझो नहीं। मतलब एक दिन में आपको क्या समझ में आ जाएगा कि फोन कैसा है, उसके सॉफ्टवेयर डिसएडवांटेजेस आपको कहां से दिख जाएंगे एक दिन के अंदर। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। और मेरा खुद का ये रूल है, अब जैसे मैं ये वाला फोन रिव्यू करने के लिए यूज कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैं ऐसे नहीं यूज करता हूँ कि भाई खाली देख लिया यूज कर लिया ऐसा चला लिया, वैसा नहीं। भाई मैं इसके अंदर अपना सिम कार्ड डालता हूँ हर फोन के अंदर, ठीक है। हर 7 दिन के अंदर मेरा सिम कार्ड एक फोन से दूसरे फोन के अंदर शिफ्ट होता है। उसके बाद मेरा व्हाट्सएप शिफ्ट होता है, मेरा जो बैंकिंग एप्लीकेशन है सब फोन में अलग अलग बार बार शिफ्ट करना पड़ता है। तो इतना मगजमारी करने के बाद मैं उसको as a primary phone use करता हूँ, उसके बाद ही उसका रिव्यू करता हूँ, ताकि मेरे को हर चीज एकदम डिटेल में समझ में आए। इतना ही नहीं, मैं यहाँ पर समझो मेरा गूगल कीप है, यहाँ पर देखो जो भी प्रोडक्ट है उसका मैं यहाँ पर उसके जो भी मैं कॉन्स वगैरह नोटिस करता हूँ या फिर अच्छी चीजें नोटिस करता हूँ तो वो मैं लिखते रहता हूँ। तो अब मैं सेकेंडरी डिवाइस की तरह नहीं यूज करता हूँ। मैंने ये चीज देखा है, कुछ लोग रिव्यू भी करते हैं तो फोन को सेकेंडरी डिवाइस की तरह यूज करेंगे, उसके बाद उसका रिव्यू बना देंगे। भाई यहाँ पर है ना एकदम as a primary device use करने के बाद में उसका रिव्यू मिलता है आप लोग को। तो ये चीज आप लोग याद रखो। बाकी ट्रस्ट करना और ना ट्रस्ट करना ये तो आप लोग के हाथ में है, लेकिन जब कोई चीज too good to be true दिख रही है तो वो 100% फेक है भाई, वहां पर ट्रस्ट करना मतलब बेवकूफी है, इतना समझ लो। बहुत सारी बातें मैंने इधर उधर से मतलब पॉइंट यहाँ पे था तो उसका अलग अलग पॉइंट मिला जुला के ये बातें बताई हैं। तो बेसिक फंडा यही है कि भाई आप लोगों को होशियार रहने की जरूरत है एंड गवर्नमेंट को इस चीज के खिलाफ कुछ सख्त कदम उठाने की जरूरत है कि भाई जो क्रिएटर है वो अपने जगह पे सारे रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करे, जो एजेंसीज है वो ना ब्रांड्स को लूट पाए और ना क्रिएटर्स को लूट पाए। भाई दोनों तरफ से एजेंसीज लूट रही हैं भाई। सभी नहीं है कि भाई एजेंसीज, हर एजेंसी खराब है, बहुत सी एजेंसी बहुत अच्छी होती है, बहुत ही ट्रांसपेरेंट तरीके से काम करती है, अच्छे प्रोडक्ट प्रमोट करती है, अच्छे क्रिएटर्स के साथ में काम करती है। तो मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि सब एजेंसी खराब है, लेकिन कुछ है, बैड एप्पल्स are everywhere जैसा कहावत है, तो वो चीज आप लोग समझ लो। ये चीज हो गई।
और उसके बाद ब्रांड्स को भी समझने की ज़रूरत है कि भाई अगर आप influencer मार्केटिंग करवा रहे हो तो थोड़ा छोड़ दो, क्रिएटर को अपने हिसाब से करना दो। ये नहीं कि मतलब दखल अंदाजी करो कि भाई ये मत बोलो, ऐसा मत बोलो, ये कलर का कपड़ा पहनो, वो कलर का, मतलब ये थोड़ा चीज़ें होती है, बट ठीक है, अभी उसके ऊपर ज़्यादा मैं कभी कमेंट नहीं करना चाहूँगा। ये लाइक करना ये तो मैं बोलूँगा नहीं इस वीडियो में, लेकिन शेयर करना ज़रूर बोलूँगा। ये वीडियो आप लोग शेयर करो एंड जो भी लोग यूट्यूब क्रिएटर्स या फिर इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो करते हैं उनके साथ में शेयर करो, क्योंकि और दिखाओ कि भाई किस तरह से ये जो बड़ी बड़ी गाड़ियां ली जा रही हैं हर महीने, ये सब सिर्फ दिखावा है, सिर्फ कंटेंट के लिए होता है, ठीक है। अगर अच्छा लगा है भाई तो शेयर भी कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, लेकिन सब्सक्राइब ऐसे कंटेंट के लिए मत करना, मैं ऐसा कंटेंट नहीं बनाता हूँ, ये बहुत कम है, मैं मोस्टली रिव्यूज करता हूँ, तो अगर आपको रिव्यूज वगैरह में इंटरेस्ट हो तो सब्सक्राइब करना। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। Thank you so much for watching this video guys, bye bye.